Hello and welcome friends, Microsoft Access सीखने की सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूं। पिछले वीडियो में हमने आपको सिखाया था कि मैक्रो कैसे क्रिएट कर सकते हैं और आज की ये वीडियो यानी कि ये वीडियो नेविगेशन को लेकर के है। यानी कि अगर आप नेविगेशन क्रिएट करते हैं, जैसे कि यहाँ पे हम आपको ये नेविगेशन दिखाई पड़ता है, नेविगेशन बार, और यहाँ पर क्लिक करते हैं तो ये तमाम ऑप्शन आपको दिखाई पड़ते हैं। तो ये इस तरह से इसका क्या यूज है, क्या ऐसे हम इसको प्रयोग करेंगे, इसी के बारे में बात करेंगे। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं इसको। सबसे पहले क्या करना है हमें, सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं दो फॉर्म हमारे पास अवेलेबल है, ठीक है। दो टेबल्स भी हैं, टेबल्स को मैंने ऑफ कर रखा है। यहाँ पे आपको दिखाई पड़ रहा होगा प्रोडक्ट टी और कस्टमर टी, और यहाँ पर दो फॉर्म्स भी हैं, कस्टमर एफ और प्रोडक्ट एफ, ठीक है। और एक मैक्रो भी क्रिएट कर रखा है, जैसा कि आप पिछले वीडियो में आपने देखा होगा। तो अभी हमें क्या करना है, अभी हमें चलना है क्रिएट पर। क्रिएट पे हम मौजूद हैं। अभी हमें जाना है नेविगेशन पर। नेविगेशन पर जाते ही आपको ये तमाम ऑप्शन दिखाई पड़ने लगेंगे। ये कौन कौन से ऑप्शन है? पहला हॉरिजॉन्टल टैब्स। अगर आप नेविगेशन हॉरिजॉन्टल स्टाइल में बनाना चाहते हैं तो हॉरिजॉन्टल टैब्स चूज कर सकते हैं। Vertical tabs left, vertical style में बनाना चाहें तो वर्टिकल टैब लेफ्ट चुन लीजिए, लेफ्ट में जाएगा ये। वर्टिकल टैब राइट अगर करना चाहते हैं तो राइट में जाएगा। फिर हॉरिजॉन्टल टैब्स टू level, तो ये अलग स्टाइल थोड़ा देगा, और फिर ये, और फिर ये, इसी तरीके से ये सारे ऑप्शन आपको दिखाई पड़ेंगे। छह ऑप्शन है कुल मिला जुला करके। हम अभी हॉरिजॉन्टल टैब्स पे चलते हैं। तो यहाँ हॉरिजॉन्टल टैब्स पे कर दिया क्लिक। अब आपको दिखाई पड़ रहा होगा यहाँ पर ये इस तरीके से आ रहा है, ठीक है। अब करना क्या है हमें, हमें यहाँ पर क्लिक करना है माउस से, ठीक है। क्लिक कर दिया। आपके पहले जो फॉर्म आपने बनाया था उसका नाम है कस्टमर एफ। ये जो लिखा हुआ है यहाँ पे आपको दिखाई पड़ ही रहा होगा साइड में, तो ये कस्टमर एफ हमें यहाँ लिखना है। तो यहाँ पे लिखता हूं मैं कस्टमर एफ लिख दिया, एंटर प्रेस करना है। जैसे ही एंटर प्रेस करेंगे तो आपको यहां पर कस्टमर वाली पूरी डिटेल दिखाई पड़ेगी, ठीक है। अब दूसरे की बात कर लेते हैं। यहां पर डबल क्लिक किया, फिर यहां पर आ गए। अब यहां पे लिखना है हमें प्रोडक्ट एफ, तो ये लिखा हमने प्रोडक्ट और फिर एफ, एंटर प्रेस कर दिया। अब ये प्रोडक्ट वाली पूरी डिटेल दिखाई देना शुरू हो जाएगी, ठीक है। यानी कि ये नेविगेशन फॉर्म बनाने का मतलब ये है कि आपको एक ऐसा यहां से आ, व्यू मिल जाएगा कि आप यहां पर क्लिक करिए, कस्टमर का पूरा डिटेल देख लीजिए, यहां पर क्लिक कीजिए, प्रोडक्ट का पूरा डिटेल देखिए। अगर कुछ और भी बनाना चाहते हैं तो उसका भी पूरा डिटेल यहां पे आ जाएगा। अब थोड़ा सा इसमें सेटिंग कर लेते हैं। हम सेटिंग क्या करेंगे, इसे डिजाइन व्यू पे ले लेता हूं और कलर वगैरह हम चेंज करेंगे, ठीक है। तो कलर वगैरह कहां से चेंज करेंगे, पहले तो ये नेविगेशन फॉर्म जो लिखा हुआ है ये हेडर हटा देता हूं, ये लोगो हटा देता हूं यहां से, और इसको कर लेता हूं थोड़ा ऊपर, ठीक है, यानी ये इस तरह से। अब हमें करना क्या है, यहां पर रखना है कर्सर को और इस पूरे टेक्स्ट को ले लेना है सिलेक्शन में। एक्चुअली पूरा टेक्स्ट ही ले सकते हैं, मैं एक एक करके ले रहा हूं। सिलेक्शन में लेकर के इसे बोल्ड बना देता हूं, ठीक है।
बैकग्राउंड किस कलर का रखना चाहते हैं वो देख लीजिए। अगर बैकग्राउंड आप इस कलर का देना चाहते हैं तो ये यहाँ पे दे सकते हैं, तो ये इस कलर का बैकग्राउंड आ जाएगा। कस्टमर एफ ये जो फॉर्म है इसका कलर जो है व्हाइट रहे, ब्लैक रहेगा। और यहाँ पर फिर इसका भी बैकग्राउंड हम थोड़ा सा चेंज कर देते हैं, ये बैकग्राउंड मेरे हिसाब से ठीक है। अब यहाँ पर इसको भी सिलेक्शन में लेकर के बोल्ड और यहाँ पर ब्लैक बना देना इसको, ठीक है। और अब यहाँ से क्लिक कीजिए तो ये इस तरीके से दिखाई पड़ेगा। इसको सेव कर लेता हूँ, सेव कर लिया। अब यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो ये देखिए ये इस तरह से दिखाई पड़ रहा है, ठीक है, ठीक है। तो अगर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको कस्टमर की डिटेल और यहाँ पर क्लिक करेंगे तो प्रोडक्ट की डिटेल दिखाई पड़ेगी। इसी तरह से और भी आगे करके बना सकते हैं आप। मैं आपको आगे भी सिखाता रहूंगा। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे शेयर कर सकते हैं। Thank you for watching this video.